प्रिय विद्यार्थियों, तो जो आज का हम लोग का टॉपिक है वो है क्लास टेंथ का पोएट्री का जो दूसरा चैप्टर है the Psalm of life, जो कि कंपोज किया गया है एच डब्ल्यू लॉन्गफेलो द्वारा, उसका central idea समझेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों, यहीं से central idea की स्टार्टिंग होती है। जो poet H W Longfellow says कहते हैं दैट कि लाइफ is real, जीवन वास्तविक है। It has a definite aim, और उसका लक्ष्य निश्चित है। किसका? जीवन का। लाइफ is not, जीवन नहीं है, एन एम्प्टी ड्रीम, खाली सपना, अर्थात जीवन खाली सपना नहीं है। Life does not mean mere enjoyment or sorrow, जीवन का उद्देश्य केवल आनंद अथवा दुख नहीं है। लाइफ is full, जीवन भरा हुआ है, स्ट्रगल्स, संघर्ष से, एंड डिफिकल्टीज, और कठिनाइयों से। Life is full of struggles and difficulties, जीवन संघर्षों तथा कठिनाइयों से भरा पड़ा है। We should face them, हमें उनका सामना करना चाहिए। किससे? विथ करेज, साहस से, एंड जील, और उत्साह से। We should face them with courage and zeal, हमें उनका सामना साहस तथा उत्साह से करना चाहिए। जील मतलब उत्साह और करेज मतलब साहस। We should work hard, हमें कठिन परिश्रम करना चाहिए। टू अचीव our M, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। We should work hard to achieve our aim, हमें अपना लक्ष्य प्राप्त करने के लिए कठिन परिश्रम करना चाहिए। The young man should be patient, जो युवा हैं, युवा लोग, नवयुवक, उन्हें धैर्यवान होना चाहिए। यहाँ पेशेंट का मतलब धैर्यवान से होगा, एंड हार्ड वर्किंग, और परिश्रमी होना चाहिए। They should not care, उन्हें परवाह नहीं करनी चाहिए, फॉर एनी रिम्यूनरेशन, किसी भी पारिश्रमिक प्रतिफल की। अर्थात कहने का मतलब है कि कोई भी काम करना चाहिए तो उन्हें फल की चिंता नहीं करना चाहिए, इंतजार करना चाहिए। तो विद्यार्थियों, चलिए फिर से एक बार हिंदी में इसको रिपीट करते हैं। एच डब्ल्यू लॉन्गफेलो जी कहते हैं कि जो जीवन है वास्तविक है और उसका लक्ष्य निश्चित है। जीवन खाली सपना नहीं है और जीवन का उद्देश्य ये नहीं है कि आप आनंद उठाएं, खुश रहें और दुखित रहें। जो जीवन है वह संघर्षों तथा कठिनाइयों से भरा पड़ा है और हमें उनका सामना साहस से और उत्साह से करना चाहिए, घबराना नहीं चाहिए। और हमें कठिन परिश्रम करना चाहिए अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। और जो युवा लोग हैं उन्हें धैर्यवान और तथा परिश्रमी होना चाहिए और उन्हें किसी भी पारिश्रमिक प्रतिफल की चिंता नहीं करनी चाहिए।